मश्कार दोस्तो आप सी के चैनल में आपका स्वागत है आज मैं जीरो से तीन महिने के बेबी के लिए एक फ्रॉक लाए हूँ बेबी फ्रॉक लाए हूँ जिसे बनाना बहुत ही आसान है तो पहले पार्ट में हम उपर की चोली बनाएंगे और दूसरे पार्ट में हम घेरा तो चलिए friends हम बनाना शुरू करते हैं मैंने border में 60 फंदे 60 stitches डाले हैं और 8 लाइन सीधा सीधा बुनेंगे दोनों तरफ से सब भी फंदे सीधे सीधे बुनते हुए हम 8 लाइन complete करेंगे देखिए friends चार लाइन complete हो गया है जिससे दो उल्टे फंदों की धारियां आ गए है और पांचवी लाइन में बुनते हुए हम दूसरी साइड में आ गए है और अब सलाई पे चार फंदे है तो अब क्या करेंगे कि उनको ऐसे घुमा के वापस दूसरी तरफ लाइंगे दो फंदों को एक साथ लेंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए एक सीधा फंदा बना लेंगे यहाँ पे हमने दो का एक किया और एक जाली बनाया इससे हमारा बटन हूल बन जाएगा फिर दोनों फंदे लास्ट के हम सीधा बन लेंगे और छटी लाइन में हम पहला फंदा स्लिप करेंगे उन दूसरी और करेंगे और सभी फंदे सीधे बनाएंगे यहाँ पे हमने दो फंदे का एक किया था और एक जाली दिया था तो इस फंदे में हम एक सीधा फंदा बना लेंगे अब हमारे फंदे बैलेंस हो गए और शेज सभी फंदे सीधा बनाएंगे और इसी तरह दो लाइन और हम सीधा बुनते हुए complete करेंगे देखिए फ्रेंट्स आठ लाइन कम्प्रीट हो गया है जिससे चार उल्टे फंदों की धारियां सामने से और चार उल्टे फंदों की धारियां पीछे से आ गए हैं अब हम इन फंदों को पांच भागों में डिवाइड करेंगे दो फ्रंट के, दो आस्तिन के और एक बैक पार्ट अब इन साथ फंदों को हम पांच भागों में बाजित करेंगे तो छेचे फंदे बाडर के हो गया और छेचे फंदे दोनों फ्रंट साइड के साथ फंदे आस्तिन के और अठारा फंदे 18 स्टीचेज बैक के और ये एक एक फंदे डिवाइडर है तो टोटल हुए हमारे 60 फंदे हैं 6 फंदा बॉर्डर 6 फंदा फ्रंट का एक डिवाइडर साथ फंदे आस्तिन के फिर ये सेकंड डिवाइडर फिर 18 फंदे back के फिर 3rd divider फिर 7 फंदे ये दूसरे आस्तिन के फिर ये 4th divider फिर 6 फंदे दूसरे front side के और ये 6 फंदे हमारे border के total हो गए 60 stitches इसी तरह हम इन फंदों को divide करेंगे पहले फंदे में ऐसे purlwise डालेंगे उन दूसरी और करेंगे और 5 फंदे सीधे एक दो तीन चार पांच तो ये 6 फंदे border के हो गए फिर 6 फंदे हम front के बलेंगे दो तीन चार पांच और ये 6 फिर ये first divider है तो इसके दोनों तरफ हम जाली देंगे और ये जो दूसरा जाली दे रहा है ये हो जाएगा आस्तिन का पहला फंदा दो तीन चार पांच छे और साथ ये आपका एक आस्तिन हो गया फिर उन अपनी और करेंगे ये हमारा second divider second divider के दोनों तरफ हमें जाली देना है तो उन अपनी और करेंगे और फिर 18 फंदे back के हम बना लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सूला, सत्रा और अठारा फिर उन अपनी और करेंगे ये हमारा third divider है फिर उन अपनी और करेंगे और 7 फंदे दूसरे आस्तिन के एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ फिर उन अपनी और करेंगे ये fourth divider है और फिर 6 बारा फंदे बचेंगे और 12 इनको हम सीधा बुनेंगे उन अपनी और करेंगे और तब इनको सीधा बुनेंगे अब wrong side में हमें 6 छे फंदे दोनों side से border के सीधे बुनने होंगे यानि सामने से भी सीधे बुनेंगे और पीछे से भी सीधे बुनेंगे और बीच के सभी फंदे उल्टे बुनेंगे पर्ला फंदा ऐसे पर्ल वाइस डालेंगे उन दूसरी और करेंगे और पांच फंदा सीधा दो तीन चार पांच फिर उन अपनी और करेंगे और सभी फंदे उल्टे बुनेंगे लास्ट के पांच 6 फंदे को छोड़ कर बीच के सभी फंदे उल्टे बुनेंगे सारे फंदे उल्टे बुनते हुए हम दूसरी तरफ आ गए हैं और अब ये बार्डर के छे फंदे बचे हैं तो इन्हें हम सीधा बुन लेंगे वैसे पर्ल वाइस डालेंगे उन दूसरी और करेंगे और बारा फंदे सीधे दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा और ये जाली बार्वाफंदा अब हमें इस जो डिवाइडर है इसके दोनों तरफ जाली देना है तो जितने भी डिवाइडर हैं उनके दोनों तरफ हमें हर सीधी लाइन में जाली देना होगा एक जाली दिया उनके उर किया फिर जाली देते हुए सीधा ये हमारा दूसरा जाली पड़ रहा है तो जितने भी डिवाइडर हैं प्रतियक डिवाइडर के दोनों तरफ हमें हर सीधी लाइन में जाली देना है इस तरह जाली देते हुए हम तेरह जाली कम्प्रीट करेंग यह हमारा दूसरा जाली है इसी तरह हम तेरा जाली कम्प्लीट करेंगे तो तेरा जाली कम्प्लीट करके मैं आपको दिखाते हूँ देखिए फ्रेंट्स तेरा जालीयां कम्प्लीट हो चुकी है तो तेरा जाली बनाने के बाद मैंने पांच लाइन सीधा सीधा बुना है आगे से भी सीधा और पीछे से भी सीधा और इस समय पे कोई भी जालीया नहीं बनी है अब छे फंदेशिस बचे हैं तो उन्हें भी हम सीधा बुनेंगे तो सीधा बुनते हुए हमारा ये पांच लाइन कम्प्लीट हो गया है और अब ये छटा लाइन तो पहला फंद ऐसे पर्ल वाइस डालेंगे उन दूसरी और करेंगे और सब भी फंदे सीधा बुनते चले जाएंगे देखिए फ्रेंट्स हमने 25 फंदे सीधे बुन लिया हैं 13 ये जालिया हुई 6 फंदे उपर थे 19 और 6 फंदे बॉर्डर के यानि 25 फंदे हमारे फ्रंट साइड के हुए और डिवाइडर को हमने आस्तिन की तरफ रख दिया है तो अब डिवाइडर अब हम दो फंदा ऐसे ब पचला देंगे अब हम यहाँ पे आस्तिन की फंदे घटा रहा है देखिए फ्रेंट्स एक डिवाइडर से लेके दूसरी डिवाइडर तक के सारे फंदे हमने घटा दिया है तेरफ फंदे इधर थे तेरफ फंदे इधर और साथ फंदे इधर और एक एक फंदे डिवाइडर के यानि की 35 स्टिचेज टोटल हुए तो हमने 35 स्टिचेज घटा दिये हैं और यह हमारा देखिए बेवी का आस्तिन बन गया है और अब हम 6 फंदे सीधे बुनते चले जाएंगे अब 6 फंदे बुनते हुए हम तीसरे डिवाइडर तक पहुंचेंगे देखिए फ्रेंड्स बैक पॉशन के सभी फंदे बुने जा चुके हैं 13 फंदे यह जाली 13 जाली और 13 जाली इधर का 26 और यहां पे 18 फंदे यानि 44 स्टिचेज बैक पॉशन के अब हम दूसरी आस्तिन के भी 13 ते रजालिया थी 7 फंदे और दो डिवाइडर यानि 35 फंदे घटा देंगे तो दो फंदा सीधा बुनेंगे पहला फंदा दूसरे के उपर ऐसे चढ़ाएंगे इसी तरह करते हुए 35 फंदे हम घटा देंगे देखिए फ्रेंड्स दूसरा आस्तिन भी घट गया और हमारा ये बेबी फ्रॉग कुछ इस तरह का आया है तो अब हम इन फंदों को भी सीधा बुनते हुए दूसरी साइड में आ जाएंगे देखिए फ्रेंड्स अब हम छे फंदों को बाडर के छे फंदों को दूसरी सलाई पर ऐसे उतारेंगे पांच और छे और दूसरे पल लेगा अब हमें ये ध्यान देना है कि ये जो हमारा बटन होल वला है पला है वो उपर रहेगा अब अब एक फंदा एक फंदा एक सलाई में से एक फंदा दूसरी सलाई में से ऐसे हम तीसरी सलाई पर उतारते चले जाएंगे अब हमारे ये दोनों सिरे ज्वायंठ हो जाएंगे देखेए ऐसे या तो हम इसको फ़रंट बना सकते हैं या फिर इस पार्ड को हम फ़रंट बना सकते हैं तो अब क्या करेंगे कि एक फंदा इसमेन से लेंगे और इसमेन न अब हमारे सलाई में एती एक स्टीचेश हैं अब ये जो छे इधर के छे इधर के दुनों मिल गया है तो ये बारा से छे हो गया है और अब देखिए छे फंदे इस साइट से छे फंदे इस साइट से और छे फंदे बाडर के यानि हमारे अठारा फंदे ये हो गया तो अठारा फंदे इधर भी हो गया और अठारा फंदे यहां उपर भी हो गया यानि कि नीचे की तरफ चवालिस चवालिस फंदे यहां फ्र दो बार बुनेंगे, एक बार सीधा और फिर एक बार पयाक से सीधा, यानि हमें प्रतिक इस्टिश में दो फंदे बनाने हैं, प्रतिक फंदे में दो दो फंदा बनाते हुए हम आस्तिन के पास यह आ गया है, तो अब हम यहाँ पे इसको ऐसे जोड़ लेंगे, और इसमें भी दो फंदा बना लेंगे, हमें प्रतिक फंदे में दो फंदा बनाना है, बड़ एक बार आगे से बुनेंगे और एक बार घुमा के पीछे से बुनेंगे, प्रतिक फंदे में हमें दो फंदे बनाना है, दो फंदा बनाना है, देखिए फ्रेंट्स, अब हमारे पास लास्ट फंदे बचे हुए हैं, आखरी फंदा ये बचा हुआ है, तो इसमें हम एक से दो नहीं करेंगे, क्योंकि 88 को जब हम हर फंदे में हम एक से दो कर रहे हैं, तो हमारे पास 176 फंदे हो जा रहे हैं, और हमें चाहिए 175, इसलिए इसको हम नर्मली सीधा ही बुन लेंगे, अब हमारे पास टोटल 175 स्टीचे हैं, तो और इसके साथ ही हमारा बेबी फ्राग का अपर पार्ट त्यार हो गया है, तो फिर हम नेक्स्ट पार्ट में फिर मिलते हैं, थैंक्स फर वाचिंग